वही महिला कॉंग्रेस महिला अधिकारों से जोड़े वीविन मांगो को लेकर 23 जुलाई को दिल्ली जंतर मंतर पर देश व्यापी विरोध प्रदर्शन करेंगी जिसमें अलमोडा जिले से महिला कॉंग्रेस पदाधिकारी और कारेकरता हिस्सा लेंगी महिला कॉंग्रेस की जिला अध्यक्ष राधा बिश्च ने बताया कि स्विरूद प्रदर्शन का नित्रित्व अखिल भारतिय महिला कॉंग्रेस की अध्यक्ष अलका लामबा करेंगी इस अंदोलन में केंदर सरकार से तीन बड़ी और एहम मांगे की जा रही है राधा बिश्च ने आरोप लगाया कि महिलाओं के खिलाफ बढ़ते अपराद सबसे एहम मुद्दा है और सरकार इस पर चुप्पी साधे हुए है उन्होंने काया कि महिलाओं के खिलाफ अपरादों में उत्राखन नौ हिमाली राज्यों में पहले अस्थान पर पहुँच गया है भाजपा शासित राज्यों में महिलाओं के खिलाफ अपरादों में तेजी से बढ़ोतरी हुई है सरकार इसे रोकने में पूरी तरह से विफल साबित हुआ है अलमोडा से नसीम एहमद की रिपोर्ट जैसे की आप देखी रहे हैं महिला अपराद दिन परती दिन बढ़ते जा रहे हैं हमारी राश्टी अध्यक्स अलका लामजी के नेतरुत में हम वहाँ पर 29 जुलाई को हम लोग वहाँ पर धरने में जाएंगे और यह धरना 29 जुलाई से सुरू होगा और हर सहर में इसको भी बाद में किया जाएगा